हेलो एवरीवन, मैं Dr Pooja Maheshwari एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल ChemConcepts में। तो डियर फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं फाइनली जिसके लिए आप लास्ट वन ईयर, टू ईयर और उससे भी ज़्यादा से प्रिपरेशन कर रहे हो, वो पल आ ही गया है। जी हाँ, JEE Mains last attempt, और सच में ये कई स्टूडेंट्स का लास्ट अटेम्प्ट ही हो सकता है। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि आपको फाइनल डे के लिए क्या स्ट्रेटजी प्लान करनी है जिससे कि आप रॉक कर सकें अपने फाइनल एग्जाम के अंदर। मैं आपको बताऊंगी पांच पॉइंट जिन्हें आप फॉलो करें और बूस्टअप करिए अपनी प्रिपरेशन को। तो चलिए विदाउट टाइम वेस्टिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला पॉइंट, जी हाँ, शॉर्ट नोट्स। मैंने आपको ईयर लॉन्ग स्टडीज़ के टाइम भी बताया है कि आप बेसिक से पढ़िए और नोट्स प्रिपेयर करते चलिए। तो जो नोट्स आपने बनाए हैं डेफिनेटली जब उनको रिवाइज़ किया होगा तो आपने शॉर्ट नोट्स भी बनाए होंगे। अब ये टाइम है कि आपको उन शॉर्ट नोट्स को रिवाइज़ करना है, कुछ भी नया नहीं पढ़ना है, कोई नया वीडियो नहीं, कोई नया चैप्टर नहीं, केवल जो फॉर्मूला शीट्स हैं और आपकी अपनी बनाई गई जो शॉर्ट नोट्स हैं उन्हें ही रिवाइज करिए, राइट। चलिए आते हैं पॉइंट नंबर टू पे, टेस्ट। जी हाँ, आप सभी ने एडमिट कार्ड तो डाउनलोड कर ही लिए होंगे, आपको अपना शिफ्ट टाइमिंग भी पता चल गया होगा। तो बस अब क्या करना है, जो आपका टाइम है शिफ्ट का, उसी टाइम एक टेस्ट प्लान करिए। इससे क्या होगा, आपका जो माइंड है एक्चुअली वो क्रिटिकल थिंकिंग के लिए उस पर्टिकुलर टाइम पर डेवलप होगा, बेहतर परफॉर्मेंस वो कर पाएगा। ठीक है, चलिए coming up to the third point, that is sleep and health. जी हाँ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है और मैंने पहले भी कई बार बताया है कि आपको प्रॉपर स्लीप लेनी है सिक्स टू सेवन आवर्स की। कई स्टूडेंट ये सोचते हैं कि हमारा लास्ट अटेम्प्ट है, ठीक है, फोर ओ क्लॉक तक पढ़ लेंगे, दो घंटा सो लेंगे, बट ऐसा मत करिएगा क्योंकि ये आपके लिए एक बहुत ही ब्लंडर मिस्टेक साबित हो सकता है। तो प्रॉपर स्लीप लीजिए, अदरवाइज क्या होगा, एग्ज़ाम ड्यूरेशन में आपका सर भारी फील होगा, आपको एंजाइटी ज़्यादा फील होगी, ब्लैकआउट भी हो सकता है। तो इन सब कंडीशन से बचने के लिए प्रॉपर स्लीप बहुत ज़रूरी है। और अपनी हेल्थ का भी साथ में ध्यान रखिए, जो डाइट आप इंटेक ले रहे हैं उसका प्रॉपर ध्यान रखिए, लिक्विड डाइट लीजिए, हेल्दी डाइट लीजिए, no junk food, no fast food, right. चलिए coming up to the fourth point, SC. जी हाँ, स्टॉप कंपैरिजन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि ये हमारी ह्यूमन टेंडेंसी होती है कि हम अपने आप को दूसरों से कंपेयर करते हैं।
कई बार हमारे फ्रेंड्स हमें बोलते हैं कि हमने ये चैप्टर पढ़ लिया और हमें लगता है अरे हमने नहीं किया, क्या होगा, हम टेंस हो जाते हैं। कई बार आपकी ये जो स्ट्रेसफुल कंडीशन है इससे आपकी परफॉर्मेंस पे असर पड़ सकता है। तो बिल्कुल आपको कंपैरिजन नहीं करना है, आपको किसी भी स्ट्रेस में नहीं आना है। जितना कर लिया उस पर कॉन्फिडेंस रखिए, अपने आप पर कॉन्फिडेंस रखिए। और यही हमारा लास्ट पॉइंट है, दैट इज़ बी कॉन्फिडेंट। बिल्कुल कॉन्फिडेंस रहिए, कूल रहिए, रिलैक्स रहिए, क्योंकि जितना ज़्यादा आप पैनिक होंगे आप सिली मिस्टेक करके आएंगे एग्ज़ाम के अंदर और हमें वही अवॉइड करना है। आप अपने ऊपर बिलीव करिए, डाउट मत करिए, अपनी कैपेबिलिटीज़ पर, अपनी एबिलिटीज़ पर बिलीव करिए, डेफिनेटली आप रॉक करेंगे फाइनल एग्ज़ाम के डे पर। तो ये पांच पॉइंट है, इनको अगर आप फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपकी परफॉर्मेंस बूस्ट होगी एंड आप पेपर फोड़ के आने वाले हैं। तो all the very best to all JEE aspirants. Thank you.